हाय गाइस, आज हम आपको भाग करना सिखाएँगे इस वीडियो में। और वीडियो को देखने से पहले वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट्स करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें। और आज हम आपको इसमें भाग करना सिखाएँगे कि कहाँ पर जीरो लगेगा और कहाँ पर पूरा भाग जाएगा, कहाँ पर नहीं जाएगा, ये पूरा डिटेल में बताएँगे। तो चलो हम शुरू करते हैं वीडियो को। अब सबसे पहले भाग किसका देना है, पाँच का, लेकिन पहले इधर का अंक लेंगे, एक अंक लेंगे, फिर उसके बाद दूसरा, फिर तीसरा, ऐसे करके बारी बारी से सभी में भाग देना है। और ध्यान रहना है, ध्यान रखना है कि इससे ज़्यादा बड़ा ना हो, इससे छोटा होगा तो चलेगा। अब पाँच का भाग पाँच में कितनी बार दें तो पाँच आ जाए, सिंपल है, पाँच एकम पाँच, तो कितनी बार हुआ, एक बार। तो ये हमने कर दिया, एक यहाँ लिख दिया और पाँच यहाँ लिखेंगे, हो गया। अब माइनस पाँच में से पाँच गया तो क्या बचा, कुछ नहीं। ऊपर से उतारा क्या, चार, चार उतारा। अब चार तो पाँच से छोटा है तो भाग तो जाएगा नहीं, इसलिए ऊपर से क्या उतारेंगे, शून्य, शून्य। अब पाँच का भाग चालीस में दो, पाँच के पहाड़े में चालीस कितनी बार में आता है, पाँच एकम पाँच, पाँच दून दस, पाँच तिरी पंद्रह, पच्चों को बीस, पच्चम पच्चीस, पाँच छंग तीस, पंद्रह सत्तर पैंतीस, पंद्रह अट्ठो चालीस, आठ बार में। तो ठीक है, ये आठ हमने यहाँ लिख दिया और ये चालीस लिख दिया। अब घटाएंगे, जीरो में से जीरो गए तो कुछ नहीं, जीरो में से जीरो गए तो कुछ नहीं, ऊपर बचा है जीरो, तो जीरो नीचे उतारेंगे तो उसका भी जीरो ही लगेगा। ये हो गया हमारा भाग। अब, अब हम इसको चेक करेंगे कि हमने ये सही किया है या गलत। तो चेक करने के लिए क्या करेंगे, जो भागफल आया उसका इसमें गुणा करेंगे ताकि ये संख्या आना चाहिए। अगर ये संख्या नहीं आती है तो हमने कहीं ना कहीं गलती की है। तो चलो देखते हैं जांच कैसे करते हैं। तो यहाँ लिखेंगे, एक मिनट, चलो अब जांच करते हैं। एक रफ कागज़ ले लेते हैं, इसमें लिखते हैं। अब यहाँ है भागफल अपना 180 है, उसमें गुणा किसका करना है, पाँच का। तो ये पाँच लिखेंगे। अब गुणा करो, पाँच का जीरो में करेंगे तो जीरो ही आएगा। पाँच का आठ में करो या आठ में पाँच करो, एक ही बात है। आठ पंजे चालीस की शून्य, हासिल आया चार, पाँच एकम पाँच, पाँच और चार नौ। और यहाँ कितना है, चौपन सौ, आया कितना, नौ सौ। तो इसका मतलब ये है कि हमारा भाग सही नहीं है, इसको फिर से करना पड़ेगा। अब हमने क्या गलती करी है, चलो देखते हैं। अब अगला सवाल करते हैं। अब इसको फिर से हम यहाँ लिख लेते हैं, ये लिख लेते हैं चौपन सौ में पाँच का भाग देंगे, ये हो गया। अब इसमें पूरा ध्यान से करेंगे हमने गलती कहाँ की थी। अब देखेंगे पाँच का भाग देंगे तो पाँच का भाग एक बार जाएगा, ये एक लिख दिया और ये पाँच लिख दिया। अब इसमें घटाएंगे, पाँच में से पाँच गए तो क्या बचा, जीरो। ठीक है, अब ऊपर से उतारा क्या, चार। हम यहाँ ध्यान रखना कि अगर खास गलती यहीं पे हुई थी, हमने उतारा चार, जो ऊपर से उतारा उसमें भाग नहीं जा रहा है, नहीं जा रहा है उसकी यहाँ एक जीरो लगेगी। यहीं बच्चे अधिकतर गलती करते हैं, इसमें हमें भाग नहीं जा रहा है, ऊपर से उतारा है उसमें भाग नहीं जा रहा है, तो भाग नहीं जा रहा उसकी एक जीरो लगेगी, जिसके बाद ये जीरो यहाँ उतरेगी। ठीक है, अब हो गया चालीस। अब पाँच का भाग दो चालीस में, पंद्रह अठो चालीस, आठ बार आया तो ये आठ यहाँ लिखेंगे और ये चालीस यहाँ लिखेंगे। अब घटाएंगे, जीरो, चार में से चार गए तो भी जीरो। अब ऊपर से उतारेंगे, एक जीरो बचा है तो वो जीरो का कोई मतलब महत्व नहीं है, इसलिए उस जीरो को भी यहाँ लिख देंगे। ये हो गया हमारा भाग। अब इसकी भी चेकिंग करेंगे कि इसका और इसका गुणा करते हैं, अगर यह वाली संख्या आना चाहिए, अगर नहीं आती है तो ये भी गलत है। तो हम देखते हैं अब ये भी करके एक रफ कागज़ ले लेते हैं। चलो एक रफ कागज़ में करके देख लेते हैं। ये रहा, हम्म, ये लिखेंगे एक हज़ार अस्सी, उसमें पाँच का गुणा करेंगे, पाँच का जीरो में करेंगे तो जीरो, पाँच का आठ में पंद्रह चालीस की शून्य आता है चार, इसमें तो ये जीरो है इसलिए चार का चार आएगा, पाँच एकम पाँच, ये आ गया चौपन सौ। यानी कि ये हमारा जो था वो सही है और ये वाला जो था वो गलत है। अब आपको ये समझ में आ गया होगा कि भाग में कहाँ जीरो लगाना है और कहाँ नहीं लगाना है। आपको जो समझ में नहीं आया हो तो कमेंट्स में लिखिए ज़रूर कि आपको कहाँ पर समझ में नहीं आया। कोशिश करेंगे अगले वीडियो में आपको समझाने की। और वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। लाइक करें, शेयर करें, कमेंट्स करें और सब्सक्राइब करें। Thank you.